Hello everyone, welcome to online class Hindi language for class third. Let's start. आज हम शब्द और वाक्य पाठ के आगे का अभ्यास करेंगे। प्रश्न तीन इस प्रकार से नीचे लिखे शब्दों का क्रम बदलकर वाक्य बनाइए। क, खाता मोहन है खाना। मोहन खाना खाता है। मोहन खाना खाता है। ख, जाती है रेलगाड़ी। इसका सही क्रम है रेलगाड़ी जाती है। ग, गाना गाती है नैना। इसका सही क्रम है नैना गाना गाती है। घ, उड़ते हैं पक्षी आकाश में। इसका सही क्रम है आकाश में पक्षी उड़ते हैं या पक्षी आकाश में उड़ते हैं। आकाश में पक्षी उड़ते हैं। सूरज पूरब में उगता है। पूरब में सूरज उगता है। च, आज है रविवार, आज रविवार है। छ, गुलाब है फूल का यह यह गुलाब का फूल है। इसे आप स्वयं से करेंगे। फॉर्मेटिव असेसमेंट, रचनात्मक आकलन। प्रश्न एक, वर्णों को सही क्रम में रखकर अर्थपूर्ण शब्द बनाकर अष्टभुज में लिखिए। यहाँ पे लिखा हुआ है म क ल। इसको हम कलम और कमल दोनों तरीके से लिख सकते हैं। ख र जा बू, इसे बनाएँगे खरबूजा। ता ब की, इसे बनाएँगे किताब। जा न मु, इसे हम बनाएँगे जामुन। ला गु ब, इसे हम बनाएँगे गुलाब। की लड़, इसे हम बनाएँगे लड़की। ना र अ, इसे हम बनाएँगे अनार। प ता पी, इसे हम बनाएँगे पपीता। तो चलिए लिखना शुरू करते हैं। कमल, खरबूजा, किताब, जामुन, गुलाब, लड़की, अनार और पपीता। प्रश्न दो, निम्नलिखित वाक्यों को पूर्ण कीजिए। क, मैं गेंद खेलती हूँ या खेल रही हूँ, या फिर खेलता हूँ और खेल रहा हूँ। ख, तुम्हारा भाई विद्यालय में पढ़ने जाता है, पढ़ने जाता है। ग, माताजी किचन में खाना पका रही हैं। इसी प्रकार से आगे के वाक्य हैं। घ, शिक्षक कक्षा में पढ़ा रहा है। ग, सूरज पूरब में निकलता है या उगता है। च, सुधा टीवी देखती है या देख रही है। छ, डॉक्टर मरीज़ को देख रहा है या जाँच कर रहा है। ये आपको स्वयं से करने हैं। आज के लिए बस इतना ही। आगे का पाठ हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।